Rajasthan में नए मुख्यमंत्री के नाम का चयन हो गया है। विधायक दल की बैठक में bhajanlal sharma के नाम पर मुहर लगाई गई है। भरतपुर के रहने वाले bhajanlal sharma भारतीय जनता पार्टी संगठन में लंबे समय से कार्यरत हैं। वे प्रदेश महामंत्री के तौर पर कार्य करते रहे हैं। आइए इस वीडियो में जानते हैं bhajanlal sharma की कुल संपत्ति के बारे में। राजस्थान के नए cm bhajanlal sharma Sanganer विधानसभा सीट से जीतकर पहली बार विधायक बने हैं। इनकी नेटवर्थ की बात करें तो ये भी करोड़पति हैं और इनके पास लगभग 1 करोड़ 46 लाख की संपत्ति है, जबकि देनदारी 35 लाख रुपए है। विधानसभा चुनाव में दिए गए संपत्ति के ब्यौरे से संबंधित हलफनामे के मुताबिक राजस्थान के नए cm bhajanlal sharma की कुल नेटवर्थ में से 1,15,000 रुपए कैश है, जबकि अलग अलग बैंकों में उनके अकाउंट में करीब 11 लाख रुपए डिपॉजिट हैं। वहीं उनकी पत्नी के पास 1,50,000 रुपए नकदी और बैंक में जमा राशि 10,000 रुपए है। rajasthan cm bhajanlal sharma के पास 3 तोला सोना है, जिसकी कीमत 1,80,000 रुपए है। उन्होंने शेयर और बॉन्ड्स में कोई निवेश नहीं किया है, लेकिन इनके पास LIC और HDFC life की 2 इंश्योरेंस पॉलिसियां हैं, जो कि 2,83,000 रुपये की हैं। इसके अलावा वाहनों की बात करें तो राजस्थान के नए मुख्यमंत्री चुने गए bhajanlal के नाम पर एक टाटा सफारी है, जिसकी कीमत हलफनामे में 5 लाख रुपए बताई गई है। इसके अलावा एक TVS Victor motorcycle है, जो 35,000 रुपये कीमत की है। अब बात करते हैं राजस्थान के नए मुख्यमंत्री bhajanlal sharma की अचल संपत्ति के बारे में, तो उनके पास भरतपुर में 0.035 हेक्टेयर कृषि योग्य भूमि है, जिसकी कीमत 3 लाख रुपए है। वहीं इनके नाम पर राजस्थान के भरतपुर में ही 2 घर और एक फ्लैट भी है। हलफनामे में इनकी कीमत लगभग 1 करोड़ रुपए बताई गई है। उनके नाम पर कोई कॉमर्शियल बिल्डिंग या फिर नॉन एग्रीकल्चर लैंड नहीं है। आपको ये पेशकश कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।